Hello kitchen queens, कैसे हो? I hope सब ठीक होंगे, मैं भी बढ़िया। आज का मेरे ये संडे का Vlog है। देखिए फुल काम का Vlog है ये मेरा। आज इस Vlog में वेज राइस फ्राई बनाएंगे, कुकर बिरयानी बनाएंगे और छोले भटूरे बनाएंगे। मतलब इतना सारा बनाएंगे तो बहुत सारे टिप्स भी होंगे। चलिए, मैंने तो मेरे husband को चाय दे दी है और मेरे लिए कॉफ़ी बना ली है। मैं ब्लैक कॉफ़ी पीती हूँ और थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में पीती हूँ। चलिए, ये सब मेरे पास है, मैं डाल रही हूँ। आपके पास जो सब्जियाँ होती हैं वो डालें आप। वैसे यहाँ तो सिर्फ शायद हरी शिमला मिर्च ही मिलती है, मैं वही यूज़ करती हूँ। ये परसों मेरे husband मुझे मंगवा कर दिए हैं। मतलब वो कुछ ना कुछ मेरे लिए करने की चक्कर में रहते हैं। मतलब मुझे भूख लगी है तो मुझे ज़्यादातर कार्ब पसंद आती है ना, खिचड़ी, बिरयानी, वैसे चीज़ें खिलाने की चक्कर में, कुछ चॉकलेट खिलाने की चक्कर में। फिर अब मैं सब कुछ बंद करके बैठी हूँ और सिर्फ फ्रूट और सब्जियाँ खा रही हूँ, तो फिर फ्रूट और सब्जियाँ मंगवा कर दिए हैं। देखिए, वेज फ्राइड राइस बनाई हूँ मैं ये। इसमें सोया सॉस और विनेगर भी डाला है, हल्का गरम मसाला डाला है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन रहा है। अभी हमारे घर में तो एक फेवरेट चीज़ बन गई है ये। वैसे पूरी रेसिपी तो आपने देख ही ली ना वीडियो में, मैंने क्या-क्या किया। और मैंने प्याज कट करके प्याज धो ली है। जब ग्रेवी के लिए प्याज पीसते हैं ना तो धो लेना चाहिए, प्याज की स्मेल कम हो जाती है। एक चम्मच ज़ीरा डाल रही हूँ। और आज कम में भरती काम बोले तो मेरा अदरक लहसुन का पेस्ट भी ख़त्म हुआ है, वो भी मुझे टाइम पर बनाना पड़ रहा है। चलिए, आज का तड़का मैं अदरक लहसुन पेस्ट से दे रही हूँ, छोले का, मतलब चने का। और मैं इसमें कोई छोले मसाला वगैरह नहीं डाल रही हूँ, वही ज़ीरा पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, थोड़ा सा काला मसाला वगैरह डाल लिया है। और चने को पहले ही हल्दी और नमक लगाकर उबाल लिया था, फिर भी थोड़ा सा हार्ड लग रहे थे, अब तड़के के साथ थोड़ा सा गल जाएंगे। और भटूरे का आटा आज मैं यूट्यूब से देखकर बना रही हूँ, मतलब गूंद रही हूँ। मैं मेरे तरीके से अलग गूंदती हूँ। यूट्यूब में देखा था मैंने कि इसमें अंडा भी डालना चाहिए, तो चलिए मैंने अंडा डाला, नमक डाला, बेकिंग सोडा डाला, बेकिंग पाउडर भी डाला और थोड़ा सा पानी डालकर, गुनगुना पानी डालकर गूंद लिया है। और इधर बन गए हमारे छोले। और ये भटूरे मैंने बाद में बनाए थे। फ्राइड राइस उनको मैंने टिफ़िन में दे दिया था क्योंकि बहुत गड़बड़ हो गई थी, Yusuf के ट्यूशन का टाइम हो गया था। फिर उसके बाद मैंने छोले बना लिए थे, फिर भटूरे जब खाने बैठे थे तब बनाए थे। उसके बाद मैंने टॉयलेट, बाथरूम, वॉश बेसिन सब धो लिए। टॉयलेट, बाथरूम, दोनों वॉश बेसिन वगैरह सब धोकर अब नहा कर आई हूँ। मतलब मैक्सिमम मेरा काम ख़त्म हो गया है, थोड़ा सा मैं टचअप कर लेती हूँ।
और ये थोड़ा सा अपने आप को करना ज़रूरी है। मतलब दिन भर वही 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 काम करते रहेंगे ना, फिर वैसे ही हम लोग अपने लिए टाइम नहीं निकालते हैं। फिर वो ऑयली ऑयली फेस दूसरे भी देखेंगे ना, वो भी बोलेंगे अरे बाप रे ये क्या <laughs> काम वाली बाई है क्या बोल के, घर की बाई नहीं काम वाली बाई है क्या बोल के। वैसे हफ्ते में कुछ दिन बहुत ज़्यादा ज़्यादा बिजी के होते हैं और कुछ दिन थोड़ा सा टाइम रहता है। जिस समय टाइम रहता है ना उस समय हम अपने आप को टाइम देना चाहिए। जैसे फेशियल वगैरह करना है तो कर लेना चाहिए, या फिर क्या बोलते हैं, मैं तो अपने लिए टाइम देखिए एक south Indian picture Hindi dub में देखना पसंद करती हूँ। मुझे बहुत ज़्यादा पिक्चर पसंद है, मैं सीरियल वगैरह नहीं देखती हूँ। और इंग्लिश पिक्चर भी है ना हिंदी डब में, वो भी बहुत पसंद आते हैं मुझे। मैं जब भी टीवी लगा कर बैठती हूँ ना तो मेरे husband बोलते हैं ये तो दुनिया ख़त्म करने ही बैठी है बोलकर, क्योंकि इंग्लिश पिक्चर में हमेशा दुनिया ख़त्म ही होती है ना। पर मैं जब भी अपने लिए टाइम निकालो बोले ना तो मैं पिक्चर देखकर अपने लिए टाइम निकालती हूँ, पर पूरा कभी ही देखी होंगी मैं, क्योंकि बीच से काम करने को उठना ही पड़ता है। चलिए बाकी का काम करते हैं, नहीं तो फिर बाजार आ जाएगा, उसमें पूरा पूरा मतलब इतना टाइम चला जाएगा। और मुझे अभी भटूरे भी बनाने हैं ना, गरम गरम प्लेट में दूंगी। पहले कपड़े सूखने डालती हूँ। फिर मैंने मोबाइल को फ्लाइट मोड में नहीं डाला था और आज संडे है ना, तो मतलब मेरे बड़े लड़के को फुल टाइम है शायद, अभी वन आवर बात किया है मेरे साथ और उसके बाद पाँच मिनट किया है और अभी कॉल कर रहा था। मैं फ्लाइट मोड में नहीं डाली तो उसमें आवाज आ गया टो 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 टो। मतलब कभी कभार ऐसे ही हो जाता है, हम जितने ज्यादा बिजी होते हैं ना उस समय बच्चों को भी टाइम देना ही पड़ता है। वैसे अभी वो जाकर तीन महीने हो रहा है हॉस्टल में और इतनी बार पहली बार ही बात कर रहा है इतनी ज़्यादा, शायद आज थोड़ा ज़्यादा ही फ्री है वो। देखिए मैंने बताया था ना, मेरा काम कंप्लीट भी नहीं हुए रहता है, बाज़ार आ जाता है बोलकर। देखिए बाज़ार भी आ गया और Yusuf भी आ गया, अब उसकी कहानी सुनना पड़ेगा मुझे। मतलब कुछ ना कुछ बोलते भी हैं, कुछ बनाकर बोलते हैं झूठे सच्चे बातें, और कुछ जो सच होता है वो भी बोलते हैं, पर मैं पकड़ लेती हूँ इसमें अंडल बंडल कितने हैं कहानियाँ बोलकर, फिर हंसने लग जाते हैं, अम्मी तुम कैसा पहचानते जी बोलते हैं। देखिए ये पेपर लिख के आया है, इसका पेपर बहुत अच्छा हुआ है, आउट ऑफ आउट मिलने वाले हैं, तो वही बता रहा है ये मुझे, मैंने ऐसे ऐसे किया बोलकर। और बहुत ध्यान देना पड़ता है बच्चों पर।
ये बाज़ार अंदर आ रहा है और देखिए वैसे ज़रूरत नहीं थी कपड़ों की, पर पादरी साहब ने देखा कि किसी ने कुर्ता पहना हुआ है, अच्छा लग रहा है, तो जाकर Yusuf को दो कुर्ते लाए हैं, पर येलो वाला कुर्ता छोटा हो गया है, ब्लू वाला कुर्ता ट्राई करना है। और इवन चप्पल या शू भी लेना है तो मुझे लेकर ही जाएंगे, नहीं तो फिर पिछली बार तो बाटा से लाए दो या तीन हज़ार रुपये के, वेस्ट हो गए वो जूते, अच्छे नहीं लग रहे उनको। तू आई नहीं तो हमको पसंद नहीं आए, तू आई तो सब अच्छा होता बोलते हैं। और सच में मैं जाऊं तो परफेक्ट चीज़ आती है और वो लोगों को भी ज़्यादा पसंद आती है अगर मैं चीज़ पसंद करूं, उसके आगे पीछे का देखूं भी तो। और ये लोग तो टिफ़िन खा कर आए हैं, अब नहीं खाएंगे बोलते, तो इसलिए मैंने भी खाना खा लिया। अब ये सारा बाज़ार मुझे अलग-अलग करके भरना पड़ेगा। ये क्या करते हैं, जो सब्जियां अच्छी लगती हैं डबल डबल लाते हैं और इन सब को मुझे रखने में, संभालने में, निकालने में बहुत टाइम जाता है। वैसे अभी मैं इनको महीने में एक ही बार बाज़ार को भेज रही हूँ। बीच में जब सब्जियाँ लगते हैं ना तो मैं खुद ही मंगवा लेती हूँ, तो यहाँ पर आते हैं तो भी ले लेती हूँ, पर इतने लाते हैं कि फिफ्टीन डेज़ तो ख़त्म ही नहीं होते सब्जियाँ। वैसे आप वीडियो में देख भी रहे होंगे मैं कितने सब्जियां भर रही हूँ। वैसे हम तीन लोग हैं और एक पाव सब्ज़ी में दो टाइम बनती है, तो इतने सारे सब्जियां लाते हैं। पहले तो बाप रे बहुत लाते थे, दोनों बच्चों के दो डब्बे थे ना, तो बोलते थे अरे टिफ़िन में तुझे क्या बनना नहीं समझ में आता ना, तो इसलिए मैं ज़्यादा लाता हूँ बोलकर। पर अभी नहीं, अब बहुत कंट्रोल कर चुके हैं। एप्पल भी देखिए एक ही केजी लाए हैं, नहीं तो दो तीन केजी लाते थे। अभी कौन सी तो बुखार आई है बोलते ना, एक पेशेंट डिटेक्ट हुआ है बोलते। अरे हाँ, वो मंकी पॉक्स आया है ना, तो बस उस वजह से देखिए ज़्यादा का बाज़ार लेकर आकर रखे हैं Yusuf के लिए, ज़्यादा के स्नैक्स लेकर आकर रखे हैं। वो तो जब तक हाथ में ना दें तब तक खाता नहीं है। चलिए, मैंने बताया था ना अदरक लहसुन पेस्ट ख़त्म हो गया है। अभी ये डिनर की तैयारी कर रही हूँ। फिर पहले सबसे अदरक लहसुन ही बना लिया और वही सारे बेसिक सी चीज़ें डालकर पुलाव बना रही हूँ। वैसे आपको पूरी डिटेल रेसिपी चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, इसके ऊपर भी मैं एक छोटा सा वीडियो बना लूँगी। वैसे तो आप मेरा वीडियो एंजॉय करते करते देख रहे होंगे ना, तो आपको सब समझ में आ जाएगा। वन के जी मटन है और सेवन हंड्रेड ग्राम चावल ले रही हूँ, थोड़े से चावल कम ले रही हूँ। और आज इस पुलाव में मैंने थोड़े से टमाटर ज़्यादा डाले हैं, दो नींबू भी डाले हैं। देखिए मटन भी गल गया है। अब इसमें चावल धोकर डालेंगे, चावल का डबल पानी डालेंगे और इसमें शोरबा बाकी है, अंदाजे से परफेक्ट डालेंगे। पानी दूसरे तरफ मैंने गरम रखा था। और इसकी एक दूसरी टिप देखिए, ऐसा चम्मच हम जब घुमाते हैं, चम्मच थोड़ा सा वज़न लगे, हेवी लगे हिलाते समय, तो पानी और थोड़ा लगेगा। और परफेक्ट चावल हिल जाएँ तो पानी परफेक्ट है। इस तरह से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। मैंने कलर भी डाला और थोड़ा दो मिनट ढक भी लिया। तीन सीटी लिए थे मैंने बिरयानी के।
और ये बन गई हमारी टेस्टी सी बिरयानी। बहुत सारे लोग इसे पुलाव भी बोलते हैं।
चलिए, सुबह से शाम तो हो गई है, डिनर भी बन गया है। थोड़ा सा जितना टाइम है मेरे पास उतना वीडियो एडिट कर लेती हूँ ताकि कल मैं अपलोड करने के लिए थोड़ा सा फ्री रहूँ। तो चलिए ये Vlog को यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगले Vlog में। तब तक इजाज़त दें, अपना खूब ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।
आप भटूरों में बिल्कुल अंडा मत डालिए, ये बहुत जल्दी लाल होके आ रहे थे तेल में, पकने से पहले लाल ही हो रहे थे, जल रहे थे।